हेलो एवरीवन, लाल मसूर की दाल तड़के वाली बनकर के तैयार है। ये देखिए कितनी बढ़िया बनी है और इसमें तड़का भी मैंने बहुत ही बढ़िया लगाया है और खाने में भी इसका टेस्ट अलग आएगा। तो चलिए झटपट से बनाते हैं ये तड़के वाली लाल मसूर की दाल। यहाँ पर मैंने 1.5 कटोरी के करीब दाल ली है। दाल को हम अच्छी तरह से 2 बार पानी में धो करके और फिर इसे हम 15 मिनट के लिए भिगो करके रख देंगे। ऐसा करने से हमारी दाल जो है वो बहुत अच्छे से गल जाती है और उसका स्वाद भी बढ़ जाता है। यहाँ मैंने 2 हरी मिर्च, एक मीडियम साइज का टमाटर और एक मीडियम साइज का प्याज लिया है। अब इसे मैं बारीक बारीक काट करके अलग रख दूंगी। ये देखिए, मैंने प्याज, टमाटर और हरी मिर्च को बिल्कुल बारीक काट के अलग रख दिया है और अब हम अपना दाल बनाने का तैयारी करेंगे। एक प्रेशर कुकर में आप 1 चम्मच तेल लीजिए और इसे अच्छी तरह से गर्म होने दीजिए। तेल हमारा गर्म हो चुका है और अब इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जब जीरा थोड़ा क्रैकल होने लगे तो आप इसमें कटी हुई प्याज डालिए। ये देखिए, मैंने कटी हुई प्याज इसमें डाल दी है और अब इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। प्याज हमारी गोल्डन ब्राउन हो गई है और अब इसमें हम टमाटर, मिर्च भी ऐड कर देंगे। ये देखिए, हमने टमाटर और मिर्च इसमें ऐड कर दिया है और इसे भी अच्छी तरह से हम भून लेंगे। टमाटर भुन जाए तो हम इसमें बाकी के मसाले ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी मैंने ऐड किया है, साथ ही लाल मिर्च आधा छोटा चम्मच, 1 चम्मच सूखा धनिया, 1 चम्मच नमक। अब इनको हमें अच्छी तरह से भून लेना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक ज़रूर करिए। देखिए, सारे मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं और अब इसमें हम अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। कोई 1 चम्मच के करीब मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड किया है।
और इसे भी हम अच्छी तरह से इन मसालों के साथ भून लेंगे। मसाले हमारे अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब हम इसमें भीगे हुए दाल को डाल करके थोड़ी सी देर और भून लेंगे। मैंने दाल प्रेशर कुकर में डाल दिया है। अब इसे हम थोड़ी देर तक मसालों के साथ में भून लेंगे। ऐसा करने से दाल का स्वाद जो है वो बहुत ही बढ़िया बन जाता है और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए, मैंने दाल को थोड़ी देर भून लिया। आपको दाल को अच्छी तरह से करीब 5 मिनट तक भून लेना है। दाल हमारी भुन चुकी है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। मैंने इसमें लगभग 2 ग्लास पानी ऐड किया है। आप चाहें तो अपने दाल के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा पानी कर सकते हैं। अब हम प्रेशर कुकर में ढक्कन लगा के 2 सीटी आने तक अपनी दाल को पका लेंगे। ये देखिए, 2 सीटी बज चुकी है। अब हम देखते हैं कि हमारी दाल कैसी बनी है। तो ये देखिए, हमारी दाल जो है वो परफेक्ट बन करके रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं दाल का कलर भी कितना ही बढ़िया आया है। अब हम दाल में तड़के की तैयारी करेंगे। एक छोटे से पैन में हमें घी ले लेना है। आप चाहे तो तेल से भी बघार लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक छोटा तड़का पैन लिया है और मैं इसमें देसी घी ऐड करूंगी। 1 चम्मच के करीब मैंने देसी घी ऐड किया है। इसे हम अच्छी तरह से गर्म करेंगे। जब हमारा घी गर्म हो जाए तो इसमें हम आधे चम्मच के करीब हींग ऐड करेंगे। हमने हींग इसमें डाल दिया। जब हींग की खुशबू आने लगे तो आप इसमें जीरा डालें। जब जीरा थोड़ा सा ब्राउन हो जाए उसके बाद आप इसमें कटा हुआ लहसुन डाल दें। ये देखिए, मैंने 4 कली लहसुन की डाल दी इसमें काट के। और अब मैंने इसमें एक कश्मीरी लाल मिर्च आधा टुकड़ा करके ऐड किया है। जब ये सारे बघार अच्छी तरह से ब्राउन हो जाए तो इसमें हम आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च के पाउडर डालने से हमारा जो बघार है उसका कलर बहुत ही बढ़िया आता है। ये देखिए, मैंने ये बघार लगा दिया और आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया कलर इसमें आया है और हमारी दाल भी बहुत ही स्वादिष्ट लग रही है। हमारी मसूर की दाल रेडी है। आप चाहें तो इसको हरे धनिए से गार्निश कर सकते हैं। मसूर की दाल चावलों के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। गरम-गरम चावलों के साथ में आप ये मसूर की दाल को ज़रूर खाएं। ये बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही पौष्टिक दाल है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें।